Hello everyone, welcome to Genius IAS. एक नए कंसेप्ट के साथ हम फिर से हाजिर हैं। आज जो हम कंसेप्ट पढ़ेंगे वो फिर से एक इकोनॉमिक का कंसेप्ट है। लास्ट टाइम भी हमने एक इकोनॉमिक का कंसेप्ट देखा था। इकोनॉमी का ही कंसेप्ट है Inflation. Inflation से रिलेटेड एग्जाम्स में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और Inflation में कई कंसेप्ट हैं जो हम Inflation के विदिन ही कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले सबसे इजी वे में हम ये समझते हैं कि Inflation क्या होता है। तो Inflation का एक सिंपल सा मीनिंग है महंगाई, कि किसी भी चीज़ के प्राइस का इंक्रीज हो जाना वो Inflation है। लेट्स सपोज ये पेन है, ये पेन आज दस रुपये का आ रहा है, लेकिन एक साल के बाद ये पेन जो है अगर बीस रुपये का मिलने लग जाए तो इसके प्राइस में हंड्रेड परसेंट का इंक्रीज हो गया, तो वो Inflation हो गई। अब मैंने एकदम से बोल दिया कि इसके प्राइस में हंड्रेड परसेंट का इंक्रीज हो गया, तो हंड्रेड परसेंट का इंक्रीज होना बहुत ज़्यादा Inflation है, जिसको हम हाइपर Inflation बोलते हैं। हो सकता है कि ये बारह रुपए का मिलने लग जाए तो इसके प्राइस में कुछ थोड़ा सा इंक्रीज होगा, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे, वो भी एक Inflation के अलग टाइप है जो हम कवर करेंगे। अगर इसका प्राइस पाँच रुपये बढ़ गया तो उस केस में फिफ्टी परसेंट राइज हो गया, तो उस केस में हम उसको क्या बोलेंगे। तो Inflation की अलग अलग टाइप है। हम ये भी देखेंगे कि क्या Inflation किसी कंट्री में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, Inflation के ना होने से क्या होगा और Inflation के होने से क्या होता है, और Inflation अगर बहुत ज़्यादा हो जाए तो उस केस में सरकार उसको कैसे कंट्रोल कर सकती है, उस कंट्रोल के लिए सरकार ने क्या उपाय किए हुए हैं। ये सारे के सारे कंसेप्ट हम सारे के सारे पढ़ेंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Inflation की डेफिनेशन के साथ। Inflation का मतलब है राइज इन प्राइस। मैंने आपको बता दिया किस चीज़ के प्राइस में राइज होना। कोई भी कमोडिटी है जो डेली और कॉमन यूज की है, कोई भी गुड्स है, कोई भी सर्विस है। अब जरूरी नहीं है कि चीज़ों के ही प्राइस चेंज हो, सर्विस का प्राइस भी चेंज हो सकता है। सपोज कि आप आ, किसी से आ, कोई मोबाइल फ़ोन, जैसे मोबाइल फ़ोन का रिचार्ज है, हम सर्विस ले रहे हैं, ठीक है। आज पहले कुछ टाइम पहले तक मोबाइल फ़ोन के रिचार्ज सस्ते थे, अब मोबाइल फ़ोन का रिचार्ज महंगा हो गया, वो सर्विस है, वो गुड्स नहीं है। तो गुड्स का प्राइस भी चेंज हो सकता है और सर्विस का प्राइस में भी चेंज हो सकता है। चेंज होने का मतलब है राइज होना, वो हो गया Inflation, ठीक है। सो कोई भी फूड, क्लोथ, हाउसिंग, ठीक है, ट्रांसपोर्ट, कंज्यूमर, कुछ भी स्टेपल्स, कोई कुछ भी कंज्यूमर के खाने का, कोई भी चीज़ का प्राइस का इंक्रीज होना जनरल टर्म में हम उसको Inflation बोलते हैं। अब Inflation किसको मेजर करता है? एवरेज प्राइस चेंज को मेजर करता है Inflation. किसके एवरेज प्राइस चेंज को? Basket of commodity and service over the time.
एवरेज प्राइस चेंज का मतलब क्या है एक बार वो समझ लेते हैं कि कैसे ये एवरेज प्राइस चेंज को टैकल करता है। अब लेट्स सपोज कि हमारे पास पांच चीजें हैं, ए बी सी डी और ई। इन पांच चीज का आज कोई प्राइस होगा। ये पांच को इनमें से वो लेट्स सपोज ये तीन गुड्स हैं और ये दो सर्विस हैं, तो इन तीन गुड्स का आज कोई प्राइस होगा आज के दिन, और इनका भी कोई प्राइस होगा, ठीक है। वो प्राइस को हम टोटल उसका एवरेज निकाल लेंगे। एवरेज निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला होता है कि जितनी भी चीजें आपके पास है उनको प्लस करो और उनको डिवाइड कर दो नंबर से, जो भी नंबर आए, तो नंबर पांच है तो पांच से डिवाइड कर दिया, तो लेट्स सपोज वैल्यू आ गई एक्स, ठीक है। अब कुछ टाइम के बाद इन चीजों के प्राइस में कुछ ऐसी चीजें होंगी जिसके प्राइस में इंक्रीज हो जाएगा, कुछ ऐसी चीजें भी होंगी जिसके प्राइस में डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। वो चीजें हम बाद में समझेंगे कि डिक्रीज क्यों होता है और इंक्रीज क्यों होता है। अब लेट्स सपोज ए के प्राइस में इंक्रीज हो गया, बी के प्राइस में इंक्रीज हो गया, लेकिन सी के प्राइस में डिक्रीज हो गया, डी के प्राइस में इंक्रीज हुआ और ई के प्राइस में डिक्रीज हो गया। तो इन सबका प्राइस हम फिर से कैलकुलेट करेंगे, इनके सबका एवरेज ए बी सी डी और ई, ठीक है। जो भी घटा हुआ प्राइस है या बढ़ा हुआ प्राइस है उस सबको लिख के, ठीक है, और फिर से पांच से डिवाइड कर देंगे। लेट्स सपोज अब की बार इसका टोटल आया वाई, ठीक है। तो ये एक्स से वाई में जो चेंज है इसको हम बोलेंगे एवरेज प्राइस चेंज, ठीक है। अब एक एक कमोडिटी के प्राइस चेंज को हम नहीं बता सकते, हम लोग, हम लोग का मतलब है कि गवर्नमेंट, गवर्नमेंट निकालती है इंडिया में Inflation, तो गवर्नमेंट Inflation कैलकुलेट करने के लिए क्या करती है, एवरेज प्राइस लेती है कमोडिटीज का, ठीक है, और उसको एक इंडेक्स की फॉर्म में तैयार कर लेती है, ठीक है। तो कौन कौन से दो मेजर इंडेक्स हैं जो गवर्नमेंट जिनसे Inflation बताती है, एक तो है डब्ल्यूपीआई और एक है cpi. Wholesale price index WPI की फुल फॉर्म, cpi की full form consumer price index. As the name suggest wholesale price index, तो होलसेल में चीजें जहां पे सेल होती हैं, ठीक है, होलसेल मार्केट में, वहां पे क्या प्राइस जा रहा है और कंज्यूमर क्या प्राइस ले रहा है, कंज्यूमर को वो चीजें कितने में पड़ रही है, तो वो कैलकुलेट करता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। और होलसेल प्राइस इंडेक्स से क्या कैलकुलेट करते हैं कि होलसेल मार्केट में उन चीजों का प्राइस क्या है। पहले इंडिया में जो Inflation कैलकुलेट होती थी वो होलसेल प्राइस से इंडेक्स होती थी डब्ल्यूपीआई से, लेकिन आज के टाइम में अगर आपसे ये पूछ लिया जाए एग्जाम में कि इंडिया में Inflation को कैसे कैलकुलेट किया जाता है, तो आंसर हो जाएगा cpi से, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से। तो ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम के लिए, इंपॉर्टेंट है कि इंडिया में Inflation को कैलकुलेट करने के लिए हम cpi को यूज करते हैं, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को। अब इससे अलग Inflation और क्या शो करता है, Inflation दिखाता है decrease in the purchasing power. किसकी परचेजिंग पावर में decrease? Unit of country's currency. किसी भी कंट्री की करेंसी जो होती है जैसे इंडिया की करेंसी है रुपीज, तो लेट्स सपोज कोई चीज है जो आज मैं सौ रुपए में खरीद पा रहा हूँ, ठीक है, लेकिन हो सकता है कि एक साल के बाद वो चीज मुझे सौ रुपए में ना मिले, वो चीज एक सौ बीस रुपए की हो जाएगी। तो इसको मैं ये बोलूंगा इकोनॉमी टर्म में कि मेरी जो मनी है, जो वो सौ रुपए है, उसकी परचेजिंग पावर डिक्रीज हो गई। तो ये मतलब होता है परचेजिंग पावर का। मैं दोबारा एग्जांपल देता हूँ, कोई चीज है आप वो पचास रुपए में खरीद रहे हो, लेकिन हो सकता है कि तीन महीने के बाद वो चीज साठ रुपए में मिलनी स्टार्ट हो जाए। तो इसका मतलब हमारी जो मनी है उसकी परचेजिंग पावर डिक्रीज हो गई है। किसी भी कंट्री की करेंसी जो है उसकी परचेजिंग पावर डिक्रीज हो गई है, और ये होता क्यों है? Inflation होने की वजह से होता है, ठीक है। तो दूसरा Inflation किसको इंडिकेट करता है? Decrease in the purchasing power. However moderate level of inflation is required in the economy to ensure that the production is promoted. अब बात यह आ जाती है क्या Inflation होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अगर Inflation नहीं होगा तो क्या होगा? एक आइडियल सिचुएशन मानते हैं कि Inflation है ही नहीं, महंगाई बढ़ ही नहीं रही है, ठीक है, महंगाई नहीं बढ़ रही है उस केस में भी लेट्स सपोज कोई पर्सन है वो कोई भी चीज प्रोड्यूस कर रहा है, अब वो कोई, कोई भी चीज प्रोड्यूस कर रहा है तो उससे वो कुछ ना कुछ पैसे कमा रहा होगा। अब वो पैसे कमा रहा है तो अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए वो उन पैसे को यूज करेगा। अब हर पर्सन की जरूरत जो है वो टाइम के साथ बढ़ती है। अब कोई भी ऐसा पर, बहुत रेयरली होता है, नेचुरल चीजों, नेचुरली बात कर रहा हूं मैं, किसी भी पर्सन की रिक्वायरमेंट टाइम के साथ बढ़ेगी, तो टाइम के साथ रिक्वायरमेंट बढ़ेगी तो वो उसको वो ये सोचेगा कि मेरे बिजनेस से जो पैसा मुझे मिल रहा है उस पैसे में भी कोई ना कोई इंक्रीमेंट होना चाहिए। अब इंक्रीमेंट होने के लिए दो चीजें हैं, या तो उसको प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा, नहीं तो जो चीज वो ऑलरेडी प्रोड्यूस कर रहा है उसका उसको प्राइस बढ़ाना पड़ेगा। अब प्रोडक्शन बढ़ाने की एक लिमिट होती है हमेशा कि वो कितना प्रोडक्शन बढ़ा पाएगा, एक ना एक दिन तो उसको आके ये करना पड़ेगा कि इससे ज्यादा मैं प्रोड्यूस नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। लेकिन प्रोडक्शन के प्राइस को बढ़ा सकता है। सपोज वो कोई चीज बना रहा था, उस चीज के प्राइस को वो बढ़ा सकता है, ठीक है। प्राइस बढ़ाएगा तो फिर से Inflation होगी। तो अगर मैं आइडियल सिचुएशन मानूं कि नहीं किसी भी इकोनॉमी में Inflation हो रही है, तो उस केस में भी इनडायरेक्टली Inflation होगा ही होगा, क्योंकि पर्सन की रिक्वायरमेंट बढ़ेंगी टाइम के साथ। दूसरा, Inflation क्यों होना चाहिए? अगर मैं कोई चीज बना रहा हूं और उसकी अच्छी क्वालिटी है तो हर, हर पर्सन ये सोचता है कि उसको ग्रोथ मिलनी चाहिए। हर पर्सन ग्रोथ के लिए काम करता है, ठीक है। तो ग्रोथ कब मिलेगी? उसके लिए ग्रोथ होगी मॉनेटरी टर्म में कि जो भी वो प्रोड्यूस कर रहा था उसका प्राइस और ज्यादा बेटर हो, और ज्यादा अच्छा मिले, ठीक है। तो हर एक इकोनॉमी में, किसी भी कंट्री की जो इकोनॉमी है उसके अंदर एक मॉडरेट लेवल का Inflation, मॉडरेट लेवल का Inflation हम किसको बोलेंगे? जैसे इंडिया में हम मॉडरेट लेवल का Inflation बोलते हैं चार परसेंट प्लस माइनस दो परसेंट, मतलब दो परसेंट से छह परसेंट तक का Inflation अगर हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको हम मानते हैं कि ये एवरेज Inflation है, इतना तो किसी चीज का प्राइस बढ़ेगा ही।
क्यों बढ़ेगा? क्योंकि हर पर्सन ग्रोथ के लिए काम करता है, ठीक है। तो हमें ये चीज ध्यान रखनी है कि Inflation होना चाहिए। कोई अगर आपसे पूछे क्या किसी कंट्री में Inflation होना चाहिए, तो आप उसको बताओ होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि Inflation जो है वो कहीं ना कहीं ग्रोथ का सिंबल है कि कोई चीज इन्फ्लेट हो रही है तो मतलब वो ग्रो हो रही है, लेकिन उस Inflation की एक लिमिट होती है कि वो लिमिट से ज्यादा क्रॉस कर जाएगा तो फिर वो चीजें खराब होने लग जाती हैं, ठीक है। तो हमने इस क्वेश्चन का आंसर भी कर दिया कि Inflation जो है वो होना चाहिए किसी भी कंट्री में और मॉडरेट लेवल का होना चाहिए। इंडिया में जो Inflation है उसको मेजर करने के प्राइमरली दो इंडेक्सेस हैं, एक है डब्ल्यूपीआई, एक है cpi, ठीक है। लेकिन उसके साथ एक तीसरा इंडेक्स भी है जिसको हम बोलते हैं पीपीआई, प्रोड्यूसिंग प्राइस इंडेक्स या प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स, ठीक है। प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स क्या होता है, होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या होता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या होता है, ठीक है। इन सबको डिटेल में, बहुत डिटेल में हम किसी और लेक्चर में देखेंगे। थोड़ा सा इनके बारे में जानकारी लेते हैं कि ये क्या चीज को सजेस्ट करते हैं। अब price rise at different level, कौन सा डिफरेंट लेवल? एक तो हो गया producer price index. Producer price index क्या हो गया? एज द नेम सजेस्ट कि कोई प्रोड्यूसर है वो किसी चीज को प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। जैसे सपोज कोई फार्मर है, वो वीट उगा रहा है, वो टोमेटो ग्रो कर रहा है, तो वो प्रोड्यूसर है, तो उसके बे, उसके बिहाफ पे प्राइस में इंक्रीज हो जाना। क्यों इंक्रीज हो सकता है? हो सकता है कि वो रॉ मटेरियल परचेज करता हो, उसको उसमें इंक्रीज हो गया हो, हो सकता है वो फर्टिलाइजर यूज करता हो, उसमें इंक्रीज हो गया हो। तो प्रोड्यूसर के बिहाफ पे जो इंक्रीज हो जाना उसको बोलते हैं producer price index. Wholesale price index क्या होता है? जब वो चीज होलसेल मार्केट में सेल होती है वहां पे प्राइस में क्या चेंज हुआ, ठीक है। और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स ये हम देख ही चुके हैं कि जो बायर है उसके बिहाफ पे क्या चेंज होता है उसको हम बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ठीक है। तो producing price index, it calculate and represent the average movement in selling price from domestic production over the time, कि जो डोमेस्टिक मतलब, अ, हमारे लोकल लेवल पे जो प्रोड्यूस हो रहा है उसके प्राइस में क्या चेंज हो रहा है, ठीक है। Wholesale price index measure the change in the price of goods and goods sold and traded in bulk, bulk में जो चीजें बेची जाती हैं या खरीदी जाती हैं, ठीक है, by wholesale business to the other business. ये हमने पढ़ लिया कि होलसेल लेवल पे जब ट्रेडिंग होती है, ट्रेडिंग मतलब बाइंग और सेलिंग होती है, तो उसमें क्या इंक्रीज आता है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, कंज्यूमर के लेवल पे जो लोकल रिटेलर है, लोकल बायर है या कोई पर्सन है वो बाई करता है, तो उसके बेस पे क्या प्राइस में चेंज आ रहा है उसको हम बोलेंगे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। और इंडिया में जो हम Inflation मेजर करते हैं वो cpi के बेस पे ही मेजर करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। इन तीनों को कौन-कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में देती है, इन तीनों को देता गवर्नमेंट ही है, गवर्नमेंट में कौन सी मिनिस्ट्री देती है और क्या होता है उसके अंदर, वो हम कभी डिटेल में किसी और लेक्चर में देखेंगे। आज हम Inflation को देख रहे हैं, तो मूव करते हैं। तो डब्ल्यूपीआई और cpi दो मेन है, मैंने आपको बता दिया, लेकिन उसके साथ एक और भी होता है प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स। तो ये आप देख रहे हैं कि होलसेल मार्केट में क्या चेंज आएगा और एक कंज्यूमर जो है वो अपनी जो बास्केट बाई करेगा उसमें क्या चेंज आएगा, ये इन चीजों को रिप्रेजेंट करते हैं होलसेल और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स।
अब नेक्स्ट दो कंसेप्ट और पढ़ेंगे हम, एक है कोर Inflation और दूसरा है हेडलाइन Inflation. अब कोर Inflation में और हेडलाइन Inflation में क्या फर्क है? हेडलाइन Inflation वो होगी जो सभी हर एक चीज के प्राइस को कैलकुलेट कर रही है, ठीक है, जिसमें फूड भी आ गया, एनर्जी भी आ गई, ठीक है, हमारी शर्ट्स भी आ गई, हम शूज पहनते हैं या कोई भी चीज एक्स वाई जेड हम बाई कर रहे हैं, जेड चीज हम बाई कर रहे हैं, तो वो सब कुछ आ गया हेडलाइन Inflation में। लेकिन जब हम कोर Inflation निकालेंगे तो उस केस में हम हेडलाइन Inflation में से फूड और फ्यूल इन दो के प्राइस को कैलकुलेट नहीं करेंगे। क्यों नहीं कैलकुलेट करेंगे फूड और फ्यूल के प्राइस को? क्योंकि इन दोनों का प्राइस बहुत ज्यादा वोलेटाइल है। वोलेटाइल का मतलब है कि जो बहुत फ्रिक्वेंटली चेंज होता है। हो सकता है कि जैसे हम अभी देख रहे हैं कि टोमेटो का प्राइस कुछ टाइम पहले तक बीस, ट्वेंटी, थर्टी रुपीज के जी था, अब एकदम से हंड्रेड रुपीज के जी तक हो गया है। तो एक फ्रिक्वेंट, फ्रिक्वेंट इंक्रीज हो जाता है। ऐसे ही ऑयल में होता है कि ऑयल का प्राइस कभी नीचे है, फिर एकदम से ऑयल का प्राइस बढ़ जाता है, ठीक है। उनके अलग-अलग फैक्टर्स हैं बढ़ने के, वो हम किसी और लेक्चर में कवर करेंगे कि ये सडनली चीज़ों का प्राइस क्यों इंक्रीज हो जाता है। और इसके लिए हमारा एक लेक्चर भी है कोबवेब फिनोमिना करके, वो हमारी प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वहाँ पे बताया गया है कि सडनली ये कैसे इंक्रीज हो जाता है जो, अ, कॉमन यूज की कमोडिटीज हैं उनके प्राइस में, ठीक है। तो कोर Inflation और हेडलाइन Inflation, हेडलाइन Inflation को तो एक तरह आपसे बोल सकते हो कि ये तो cpi है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ठीक है, एक तरह से। लेकिन उसमें से दो चीजों का, का Inflation हम कैलकुलेट नहीं करेंगे तो वो आ जाएगी हमारी कोर Inflation. तो हेडलाइन Inflation बड़ा एरिया है और कोर Inflation उसके अंदर एक एरिया है, ये आपको ध्यान रखना है। तो core inflation it is change in the cost of goods and services. हमेशा आपको ध्यान रखना है कि Inflation दोनों में होता है, गुड्स में भी और सर्विस में भी, ठीक है। But does not include those from the food and energy sector. Energy sector मतलब ऑयल, फ्यूल है, ऑयल है, ये सारा का सारा एनर्जी सेक्टर में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि इनसे हम लोगों को एनर्जी मिलती है, ठीक है। This measure of inflation exclude these item because their prices are very much या मच मोर वोलेटाइल। ये मैंने आपको समझा दिया कि इनके प्राइस फ्रिक्वेंटली चेंज होते रहते हैं, इसलिए हम उनको इंक्लूड नहीं करते हैं कोर Inflation जब कैलकुलेट करते हैं। लेकिन जब हेडलाइन Inflation कैलकुलेट करेंगे तो सबको ही कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। इसको हम एक डायग्राम की हेल्प से भी देख लेते हैं। ये हेडलाइन Inflation है जो हर एक चीज के प्राइस को कैलकुलेट करेगा, ठीक है। ये इधर भी हम देख सकते हैं कि ये कोर Inflation है। कोर Inflation में हमने मोबाइल बिल ले लिया, क्लोथिंग ले लिया, ठीक है, petrol for vehicle under transport ले लिया और कम्युनिकेशन ले लिया, ठीक है। लेकिन इसके अंदर हमने फूड, खाने की चीजें और एनर्जी सेक्टर की चीजें हैं जो वो इंक्लूड नहीं करेंगे कोर के अंदर। लेकिन जो हमारा हेडलाइन होगा उसके अंदर हम सारी चीजों को कैलकुलेट करेंगे, एलपीजी भी कैलकुलेट करेंगे, garlic, rice, milk, potato, onion, firewood, chips और भी एक्स वाई जेड जो भी चीजें हो सकती हैं वो सारी की सारी इंक्लूड करेंगे हम cpi को कैलकुलेट करेंगे या हेडलाइन Inflation को जब कैलकुलेट करेंगे। अच्छा, अब इसका मतलब जब मैं ये बता रहा हूँ कि ये ये चीजें हम लेंगे कैलकुलेट करते वक्त, तो क्या ऐसा कोई क्राइटेरिया है गवर्नमेंट का कि जब आप Inflation को कैलकुलेट करोगे तो ये ये आइटम आपको देखने हैं? जी बिल्कुल, ऐसा एक क्राइटेरिया होता है। गवर्नमेंट की अपनी एक बास्केट होती है। बास्केट का मतलब है group of commodities. Group of commodities का मतलब है कुछ सर्टेन चीजें हैं जो उन्होंने ली हैं कि ये टोमेटो ले लिया, पोटैटो ले लिया, क्लोथ ले लिया, तो कुछ चीजें हैं सर्टेन, उन पे ही प्राइस की Inflation को कैलकुलेट करती है गवर्नमेंट। ऐसा नहीं है कि हर एक चीज का प्राइस को गवर्नमेंट ये देखती है कि बढ़ा या घटा। कुछ सर्टेन चीजें हैं जो कंज्यूमर को बहुत ज्यादा इफेक्ट करती हैं, उनके ही प्राइस में चेंज देखती है। तो वो सारी की सारी जो गवर्नमेंट की बास्केट है एक तरह से, जिसके अंदर गवर्नमेंट ने वो आइटम्स लिए हुए हैं, कौन कौन से आइटम है, कितने आइटम है, वो जब हम cpi को, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को डिटेल में पढ़ेंगे तब वो सारे के सारे देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, अब कोज क्या है जो Inflation होती है, Inflation होने का कारण क्या है? अब कोज पे आते हैं Inflation के। Inflation के दो मेन कोज हैं। पहला कोज हो गया जिसको हम बोलते हैं डिमांड पुल फैक्टर। डिमांड का पुल होना, दैट मींस किसी चीज की डिमांड बढ़ गई है। अब economics का एक सिंपल सा कंसेप्ट है, अगर किसी भी चीज की डिमांड बढ़ेगी मार्केट में तो उस चीज का प्राइस बढ़ेगा ही बढ़ेगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आप कोई नया मोबाइल फोन आया मार्केट में, अब मोबाइल फोन नया आया है लेकिन वो कम मिल रहा है, कम शॉप्स पे मिल रहा है, तो उसको, उसको खरीदने के लिए ज्यादा पैसे देने वाले लोग मिलेंगे। सपोज उसके प्राइस अगर एक्स भी है तो ये कह देंगे ब्लैक में अगर पाँच सौ रुपये में या हजार रुपये में ज्यादा भी मिल रहा है तो हम उसको ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर किसी चीज की डिमांड बढ़ रही है मार्केट में तो उसका प्राइस बढ़ना लगभग लगभग तय है, ये एक नेचुरल फिनोमिना है, ठीक है। तो ये होती है डिमांड पुल फैक्टर। अब डिमांड को क्या-क्या चीजें बढ़ा सकते हैं, क्या-क्या चीजें हैं जो डिमांड बढ़ा सकते हैं किसी चीज की। पहला, राइज इन पॉपुलेशन। अगर पॉपुलेशन बढ़ जाए, अब जो चीजें प्रोड्यूस हो रही हैं, लेट्स सपोज कि सौ चीजें प्रोड्यूस हो रही हैं और खरीदने वाले पाँच सौ हैं, ठीक है, लेकिन पॉपुलेशन बढ़ गई, खरीदने वाले हो गए सात सौ, चीजें अभी प्रोड्यूस हो रही हैं सौ, तो ऑब्वियस है कि अब सौ चीजों को पहले लेने वाले पाँच सौ थे, अब लेने वाले सात सौ हैं, तो उसके प्राइस में कुछ ना कुछ ऑटोमेटिकली इंक्रीज होगा ही होगा, ठीक है। तो इसको हो गया डिमांड का पुल होना। पुल का मतलब है कि डिमांड खींच ली है, डिमांड ज्यादा आ रही है, मार्केट जो है वो अपनी तरफ चीजों को खींच रही है, ठीक है, हमें भी चाहिए, वो कह रहे हैं हमें भी चाहिए, हमें भी चाहिए, तो सब कह रहे हैं हमें चाहिए, लेकिन चीजें लिमिटेड है, तो इसको बोलेंगे डिमांड पुल Inflation. दूसरा फैक्टर क्या हो सकता है? Black money.
कि लोगों के पास अंधा पैसा है, ब्लैक का पैसा है। अब एक चीज जो दस रुपए में मिल सकती थी, अब वो उसके लिए पंद्रह रुपए देने को तैयार है, ठीक है। तो दस रुपए की चीज को पंद्रह रुपए देने के लिए तैयार है, क्यों? क्योंकि उनके पास ब्लैक का पैसा है। तो ब्लैक का पैसा होने से चीजों की क्या बढ़ गई, प्राइस बढ़ गया, प्राइस बढ़ गया तो Inflation बढ़ गया, ठीक है। तो दूसरा फैक्टर है डिमांड पुल में ब्लैक मनी का होना। तीसरा rise in income. Let's suppose कि आज किसी पर्सन की सैलरी जो थी तीस हजार थी, ठीक है, अब उस पर्सन की सैलरी होगी पचास हजार। तो कोई भी चीज सपोज तीस हजार में वो कुछ चीजें नहीं खरीद सकता था, ठीक है। कोई सपोज कोई महँगा टीवी था, उस महँगे टीवी को खरीदने वाले कम लोग थे, लेकिन अब कुछ लोगों की जो इनकम थी पहले वो तीस हजार थी, अब उन लोगों की इनकम होगी सबकी पचास हजार। तो अब वो उस रेंज में आ गए कि उस टीवी को खरीद सकते हैं। अब टीवी को खरीदने वाले पर्सन बढ़ गए और उनके पास पैसे भी हैं, तो उस चीज की डिमांड में एक पुल आएगा, ठीक है, उस चीज की डिमांड ज्यादा होगी, डिमांड ज्यादा होगी तो ऑटोमेटिकली Inflation होगा। ये economics का एक बेसिक सा कंसेप्ट है कि जिस चीज की डिमांड बढ़ेगी उस चीज की का महँगा होना लगभग तय होता है, ठीक है। क्यों होता है ऐसे? क्योंकि मैंने आपको बताया कि प्रोडक्शन जो है वो हर एक चीज का लिमिटेड होता है, ऐसा नहीं है कि अनलिमिटेड प्रोड्यूस हो रहा है, और प्रोडक्शन को लिमिटेड ही रखा जा सकता है, प्रोड्यूस करने की एक लिमिट होती है किसी चीज की, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप अनलिमिटेड प्रोड्यूस कर दो, तो अनलिमिटेड प्रोड्यूस नहीं कर सकते, प्रोडक्शन पे लिमिट है। तो अगर लोगों के पास पैसा बढ़ेगा, नंबर ऑफ पर्सन किसी चीज को बाई करने वाले बढ़ेंगे, तो उस चीज का प्राइस बढ़ना लगभग तय है, और उसी को हम बोलते हैं demand pull inflation. Then excessive government expenditure. अब गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर एक्सेसिव होगा, दैट मींस कि सपोज गवर्नमेंट ने कोई सोशल सर्विस चला दी और सोशल सर्विस में लोगों को पैसे दे रही है, ठीक है। अब वो बहुत सारी स्कीम्स है जिसमें गवर्नमेंट लोगों को पैसे देती है। अब लोगों के पास अगर पैसे आएँगे तो वो चीजों को खरीदेंगे मार्केट से। पहले उनके पास थे नहीं, अब गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर कर दिया, गवर्नमेंट ने पैसे लोगों को डायरेक्टली दे दिए, ये भी है गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर एक तरह से। और भी गवर्नमेंट के बहुत सारे एक्सपेंडिचर हो सकते हैं, हम एक एग्जांपल लेके समझ रहे हैं कि गवर्नमेंट ने लोगों को पैसे दे दिए, ठीक है, वृद्धा पेंशन देते हैं, पीएम किसान के थ्रू किसानों को पैसे देते हैं, थोड़ा देते हैं, लेकिन उससे भी डिमांड में एक पुल आता है थोड़ा सा, ठीक है। लोगों के पास पैसे नहीं थे, अब गवर्नमेंट ने लोगों को पैसे दे दिए तो लोगों ने चीजों की डिमांड करना स्टार्ट कर दिया क्योंकि उनके पास पैसे हैं। अब पैसे हैं, प्रोडक्शन मैंने बता दिया लिमिटेड होता है, तो डिमांड का पुल होना हंड्रेड परसेंट यह है कि डिमांड पुल होगी ही होगी, ठीक है। देन उसके बाद दूसरा होता है कॉस्ट पुल फैक्टर। एक तो हमने देख लिया डिमांड पुल, अब दूसरा होता है कॉस्ट पुल, कि किसी चीज का प्राइस बढ़ जाए। अब प्राइस कैसे बढ़ सकता है, उस प्राइस बढ़ने के भी अलग-अलग रीजन हो सकते हैं, ठीक है। पहला रीजन है इंफ्रास्ट्रक्चर बोटलनेक।
लेट्स सपोज कि कोई प्रोजेक्ट बन रहा था गवर्नमेंट का, उस प्रोजेक्ट को बनने में एक हजार सौ करोड़ रुपए लगने थे। अब उसमें कोई ना कोई हर्डल आ गई, ठीक है, कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया सपोज बीच में, कोई फ्लड आ गई, कोई ड्रोट, कोई फ्लड आ गई वहां पे, या कुछ और कोई प्रॉब्लम हो गई, ठीक है, या वो मटेरियल जो उसके लिए चाहिए था, रॉ मटेरियल बनाने के लिए चाहिए था, वो नहीं मिल पा रहा, ठीक है, तो क्या हो गया, ये बोटल नेक आ गया, एक हर्डल आ गई। जैसे अभी पीछे कोरोना हुआ था तो लॉकडाउन लगा था, तो उसकी वजह से बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो चले हुए थे गवर्नमेंट के, रोड सड़कें बनती हैं, पुल बनते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ों में गवर्नमेंट इन्वेस्ट करती है, हेल्थ सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में, तो वो सब इन्वेस्टमेंट रुक गया। लेकिन उन पर्सन्स जो उन प्रोजेक्ट्स में काम कर रहे थे, ठीक है, उनको सैलरी तो देनी पड़ रही है गवर्नमेंट को अभी भी, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या हो गया, इसको बोलेंगे वो जो टोटल प्रोजेक्ट था उस प्रोजेक्ट की कॉस्ट बढ़ गई, ठीक है। अब उस कॉस्ट बढ़ने को वो बोलेंगे कॉस्ट पुश फैक्टर है ये, किसका, Inflation का, कि इसकी वजह से भी महंगाई हो जाएगी। Then rise in the minimum support price, MSP बढ़ जाए। अब किसी चीज का एमएसपी बढ़ गया, ठीक है, एमएसपी मतलब मिनिमम सेलिंग प्राइस, ठीक है, जो एमएसपी जो फार्मर डिमांड कर रहे हैं, अभी जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं ना कि हमें हमारी जो प्रोड्यूस है उसके लिए कम से कम इतना प्राइस तो चाहिए ही चाहिए। अब एक चीज समझो कि जो लेट्स सपोज कि पोटैटो जो है वो मार्केट में सेल होने के लिए आता था और पोटैटो का एमएसपी था ट्वेंटी रुपीज, ठीक है, ट्वेंटी रुपीज का था, तो हम लोग, मैं सपोज होलसेलर हूँ तो मैं ट्वेंटी रुपीज के जी उसको बाई करता था और आगे मार्केट में उसको थर्टी रुपीज के जी में सेल कर देता था। लेकिन अब गवर्नमेंट ने उसका एमएसपी बढ़ा दिया। एमएसपी मतलब है मिनिमम सेलिंग प्राइस, कि अब गवर्नमेंट ने कह दिया कि आपको तो पोटैटो कम से कम चालीस रुपए के जी लेने ही पड़ेंगे। अब अगर मुझे चालीस रुपए के जी लेने पड़ेंगे तो ऑब्वियस है कि मैं आगे जो सेल करूंगा वो फिफ्टी या सिक्सटी रुपए के जी सेल करूंगा। पहले मैं सेल कर रहा था थर्टी रुपए के जी, तो अब थर्टी से अगर मैं सिक्सटी सेल करूंगा तो उस चीज की को जो कॉस्ट है वो चीज बढ़ गई। क्यों बढ़ी? क्योंकि उसका एमएसपी बढ़ गया था। मैंने लॉजिकली आपको समझा दिया। तो एमएसपी भी चीजों के प्राइस को बढ़ा सकता है। राइज इन इंटरनेशनल प्राइस, जैसे ये केस होता है जनरली क्रूड ऑयल के केस में कि क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ जाता है। अब क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ गया इंटरनेशनली तो गवर्नमेंट को ज्यादा पे करना पड़ेगा। अब गवर्नमेंट अपनी जेब से तो पे करेगी नहीं, वो हम लोगों से लेगी, कंज्यूमर से। इसीलिए पेट्रोल और डीजल का जो गवर्नमेंट कह रही है कि लॉजिकली कि पेट्रोल और डीजल का जो प्राइस बढ़ रहा है वो इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस बढ़ रहा है, ठीक है। हालांकि उसके अलग फैक्टर्स भी हैं, हम उन पे नहीं जाएंगे, लेकिन गवर्नमेंट का एक लॉजिक है और वो लॉजिक कुछ हद तक सही भी है कि इंटरनेशनल प्राइस इंक्रीज होगा तो भी ऐसा चीजों के प्राइस में इंक्रीज होगा, ठीक है। हालांकि गवर्नमेंट उसको कम कर सकती है टैक्स कट करके, लेकिन उस पर हम कभी फिर बात करेंगे डिटेल में, ठीक है। तो राइज इन इंटरनेशनल प्राइस भी एक रीजन हो सकता है। एक रीजन हो सकता है होर्डिंग एंड ब्लैक मार्केटिंग।
अब होर्डिंग और ब्लैक मार्केटिंग से क्या होगा, सपोज कि मैंने बहुत सारा रॉ मटेरियल, बहुत सारा कोई भी वेजिटेबल या ग्रेन मैंने बाई कर लिया और बाई करके उनको होल्ड कर लिया। होर्डिंग का मतलब है उनको स्टोर कर लिया। आज उनका मार्केट में प्राइस है ट्वेंटी रुपीज, ठीक है, मेरी तरह बहुत सारे लोगों ने उसको स्टोर कर दिया, तो वो चीज मार्केट में अब कम जाएगी, कम जाएगी तो उसको खरीदने वाले पर्सन तो उतने ही है, तो उस चीज का प्राइस बढ़ जाएगा। अब जैसे ही प्राइस बढ़ेगा वैसे ही मैं अपने होल्ड्स को खाली कर दूंगा, मैं अपने गोदाम को खाली कर दूंगा कि अब मार्केट में वो चीज चली जाए। अब क्या हो गया, मैंने उस मार्केट, उस जो कमोडिटी है उसके प्राइस को बढ़वा दिया। कैसे बढ़वा दिया, उसको होल्डिंग या उसकी ब्लैक मार्केटिंग करके, ठीक है। तो उसको बोलते हैं किसी चीज को होल्ड करना या उसकी ब्लैक मार्केटिंग हो गया कि चीज को इलीगली स्टोर कर लिया, बाजार में जाने ही नहीं दिया। जब उसकी डिमांड बढ़ गई मार्केट में तो डिमांड बढ़ेगी तो उसका प्राइस बढ़ा, और जैसे ही प्राइस बढ़ा मैंने तभी उस चीज को मार्केट में छोड़ दिया कि अब वो चीज मार्केट में बिकेगी। हालांकि कुछ टाइम के बाद सप्लाई ज्यादा होने की वजह से उसका प्राइस ऑटोमेटिकली नॉर्मल आ जाएगा, लेकिन एक बार तो वो हाई प्राइस में जाएगी ही जाएगी। तो ये भी एक कॉस्ट पुश फैक्टर है जिसने कॉस्ट को बढ़ा दिया चीज की, ठीक है। Rise in indirect tax, indirect tax बढ़ गए। लेट्स सपोज कि मैं ये पेन बनाता हूं, पेन बनाने में मुझे गवर्नमेंट को एक्साइज ड्यूटी देनी होती है। एक्साइज ड्यूटी का मतलब है कि जब हम कोई भी चीज बनाते हैं उस पर जो भी टैक्स देते हैं, कोई बनाने वाला, प्रोड्यूस करने वाला, वो होता है एक्साइज ड्यूटी, ठीक है, या एक्साइज टैक्स, ठीक है, एक तरह का इनडायरेक्ट टैक्स है। इनडायरेक्ट टैक्स वो होते हैं जो कंज्यूमर पे नहीं करता, ठीक है, वो, अ, या तो प्रोड्यूसर पे करता है या कोई और डिफरेंट लेवल पे पे होते हैं, लेकिन कंज्यूमर को डायरेक्ट पे नहीं करने होते। अगर मैं कोई चीज बाई करने गया और मुझे कोई चीज, अ, कोई टैक्स पे करना पड़ा ऐसा जो हिडन है, जैसे हम बिस्किट वगैरह लेते हैं या फिर कोई भी चीज लेते हैं, उस पर टैक्स लिखा होता है कि ये टैक्स पे करना है, वो इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, वो मैंने डायरेक्ट गवर्नमेंट को पे नहीं किया। जो भी टैक्स मैं डायरेक्ट गवर्नमेंट को पे करूंगा वो होगा डायरेक्ट टैक्स, और कोई टैक्स जो मैं डायरेक्ट पे ना करके इनडायरेक्टली पे करूंगा। इनडायरेक्टली कैसे करूंगा, जैसे कोई सपोज ये पर्सन है एक, कोई भी एक्स, वो कोई चीज बना रहा है, अब गवर्नमेंट को टैक्स लेना है मेरे से, लेकिन उसने मेरे से डायरेक्ट ना लेके इस एक्स पर्सन के ऊपर एक टैक्स लगा दिया कि आपने ये चीज बनाई है तो इस चीज के बनाने का हम ये इतना टैक्स लेंगे। अब ये पर्सन तो डायरेक्ट टैक्स पे करेगा नहीं गवर्नमेंट को, ये क्या करेगा, अपनी चीज के प्राइस को बढ़ा देगा और उस बढ़े हुए प्राइस को मुझे पे करना पड़ेगा। तो मैंने गवर्नमेंट को डायरेक्टली, सॉरी इनडायरेक्टली टैक्स पे कर दिया, ठीक है, तो इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स जैसे इनकम हुई मेरी और मैंने उसको पे कर दिया। तो गवर्नमेंट ने अगर इनडायरेक्ट टैक्स को बढ़ा दिया तो जो प्रोड्यूसर होते हैं, जो चीजों को प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो लोग अपनी अपने प्रोडक्शन का प्राइस बढ़ा देते हैं, उस टैक्स को उसके अंदर डाल देते हैं प्राइस में। तो इनडायरेक्टली उसको गौर, उसको कौन पे करता है, उस टैक्स को कंज्यूमर पे करता है, तो उसको होंगे इनडायरेक्ट टैक्स। तो गवर्नमेंट अगर इनडायरेक्ट टैक्स बढ़ा देगी तो उस केस में भी हम किसी भी चीज का प्राइस जो है वो बढ़ जाएगा, और इसको हम बोलेंगे cost push factor of the inflation. तो हमने ये Inflation के कुछ फैक्टर्स देखे, डिमांड पुल फैक्टर और cost push factor. Demand pull मैं एक बार फिर से कंक्लूड करता हूं, डिमांड पुल मतलब जब किसी चीज की डिमांड बढ़ने की वजह से प्राइस बढ़े, और कॉस्ट पुश मतलब किसी चीज की प्राइस बढ़ने की वजह से, जेन्युइनली उसका प्राइस बढ़ गया है। कोई भी एक्स वाई जेड रीजन था, वो रीजन हमने कुछ देखे हैं और भी बहुत सारे रीजन होते हैं, तो उन प्राइस बढ़ने की वजह से उस चीज के में मार्केट में वो चीज महंगी हो गई और महंगी हो गई तो वो Inflation को बढ़ाएगी, ठीक है। ये सारे के सारे points exam point of view से इंपॉर्टेंट है। आपको दे के सपोज आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, which of the following is a demand pull factor या which of the following is a cost pull, cost push factor. तो आपको सपोज तीन उधर के दे दें, पूछा हो कॉस्ट पुश, तीन यहाँ के दे दिए और एक यहाँ का दे दिया, तो आपको बताना पड़ेगा कि कौन सा फैक्टर है जो कॉस्ट पुश है और कौन सा फैक्टर है जो डिमांड पुल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे यही चीज दिखाई गई कि डिमांड पुल, जब किसी चीज को खरीदने वाले बहुत सारे लोग हो जाएं तो डिमांड पुल हो गया। किसी चीज का प्राइस बढ़ गया, सपोज हीलियम गैस पहले टेन डॉलर में आती थी, अब ट्वेंटी डॉलर में आती है, तो एक बैलून सेल करने वाला है वो पहले पांच डॉलर में सेल करता था, तो अब उसको दस डॉलर में सेल करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसने कुछ इंक्रीज नहीं किया, जो हीलियम था उसका प्राइस बढ़ गया, तो इसको बोलते हैं कॉस्ट पुश हो जाना किसी चीज की, ठीक है। या एक और भी हो सकता है कि वेजेस बढ़ जाएं, ठीक है। वेजेस बढ़ने का मतलब है कि वही लोगों के पास पैसा हो गया, अब लोगों के पास पैसा होगा, चीजों का प्रोडक्शन लिमिटेड है, तो उस चीज का प्राइस बढ़ेगा, ये नेचुरल है, ठीक है। अब Inflation से रिलेटेड तीन टर्म और देखते हैं। Inflation तो हमने समझ लिया कि कोई भी चीज है अगर उसका प्राइस एक्स है, ठीक है, उसके प्राइस में इंक्रीज हो जाना, ये हो गया Inflation, ठीक है। तो डिसइन्फ्लेशन क्या हो गया? सपोज कोई चीज दस रुपए की मिल रही थी, अब वो चीज मिलने लगी पंद्रह रुपए की, एग्जाम्पल ले रहे हैं, ये हो गया Inflation. कुछ टाइम के बाद वो चीज मिलने लगी बारह रुपए की, ठीक है, ये हो गया डिसइन्फ्लेशन, पंद्रह से बारह आना। या ये बोलो कि पहले दस की मिलती थी, पंद्रह की मिलने लगी, तो उसको मैं मानू पहले दस की मिलती थी, अब वो चीज बारह की होगी, तो महंगाई थोड़ी सी कम हुई है, तो ये हो गया डिसइन्फ्लेशन। deflation, कोई चीज पहले दस रुपए की मिलती थी, अब वो चीज मिलने लगी पांच रुपए की, ये हो गया deflation, किसी चीज के प्राइस का नीचे हो जाना deflation, Inflation बढ़ना, deflation उसका रिवर्स हो गया एग्जैक्टली, ठीक है, बिल्कुल माइनस में चला जाना। अब आ गया रिफ्लेशन। रिफ्लेशन मतलब इस चीज का प्राइस बढ़ के वापस या तो आठ रुपए हो जाए या फिर दस रुपए ही हो जाए, या तो आठ हो जाए या दस हो जाए, तो वापस से उस चीज के प्राइस को वहीं पे ले आना जहां पे उसका प्राइस था, ठीक है, ये हो गया रिफ्लेशन, ठीक है। या तो जैसे पांच से उसका प्राइस एक्चुअल था दस, या तो हम आठ करके फिर आठ से बढ़ा के दस लाएं या आठ कर दें, ये दोनों ही केस जो होंगे ये रिफ्लेशन के केस हो गए। अब आप कहोगे कि क्या ऐसा भी पॉसिबल है कि deflation हो जाए किसी कंट्री में, ठीक है, तो जापान में deflation हो गया था कुछ टाइम पहले, जापान में deflation हो गया था। इसके लिए वहां के जो प्राइम मिनिस्टर थे शिंजो आबे, जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे जापान के, उन्होंने एक स्ट्रेटजी चलाई थी, three arrow strategy. Three arrow strategy करके चलाई थी, किसके लिए? रिफ्लेशन के लिए, कि दोबारा से इकोनॉमी को रिफ्लेट किया जाए जो deflation में चली गई है, ठीक है। ये मैंने इसलिए बताया कि ये थ्री एरो स्ट्रेटजी काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछी जा सकती है, ठीक है, कि थ्री एरो स्ट्रेटजी कौन सी कंट्री में चली थी Inflation के लिए, या थ्री एरो स्ट्रेटजी किस चीज से रिलेटेड थी, तो वो deflation या रिफ्लेशन या Inflation से रिलेटेड आप बोल सकते हो, जो भी आपके पास ऑप्शन गिवन है। अगर एग्जैक्ट ऑप्शन गिवन है तो ये रिफ्लेशन के लिए थी, ठीक है, ये deflation को कम करने के लिए थी। दोनों ऑप्शन में है तो रिफ्लेशन के लिए थी, और सपोज कुछ और ही ऑप्शन दिए हुए हैं और एक ऑप्शन Inflation लिखा हुआ है तो फिर हम उसके हिसाब से Inflation को मार्क कर देंगे। एग्जाम में जब भी आपके पास चार ऑप्शन होते हैं तो उन चार ऑप्शन में से आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट मार्क करना होता है कि ये सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट है। जरूरी नहीं है कि बिल्कुल एग्जैक्ट ऑप्शन हमेशा आपको गिवन हो। जैसे इस केस में अगर थ्री एरो स्ट्रेटजी पूछ ली जाए तो क्या पता ये, ये दोनों ही ऑप्शन में ना हो और आपको ऑप्शन में सिर्फ Inflation दे रखा हो, तो उस केस में अप्रोप्रिएट आंसर जो हो जाएगा वो Inflation हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने चार टर्म समझी, Inflation, डिसइन्फ्लेशन, deflation और रिफ्लेशन। देन उसके बाद नेक्स्ट टर्म है जो Inflation से रिलेटेड वो है Stagflation. Stagflation क्या होता है? अब किसी भी, कोई भी कंट्री है, अगर उसकी economic growth स्लो हो या economic growth उसकी माइनस में चल रही हो, ठीक है, इकोनॉमी ग्रो नहीं कर रही है, जैसे अभी फिलहाल का इंडिया का एग्जांपल हम लेते हैं, अभी हमारी इकोनॉमी जो है कोरोना की वजह से हमारी क्या किसी भी कंट्री की इकोनॉमी ग्रो नहीं कर रही है, इकोनॉमी ग्रो भी कर रही है तो बहुत स्लोली ग्रो कर रही है, लेकिन Inflation बढ़ रही है, लेकिन चीजों का प्राइस हर रोज बढ़ रहा है। हम लोग देख रहे हैं कि मार्केट में जाते हैं कुछ टाइम के बाद चीज का प्राइस बढ़ा हुआ मिलता है, ठीक है, उसके साथ unemployment बढ़ रहा है, कि लोगों के पास रोजगार है नहीं, लोगों के पास रोजगार भी नहीं है, ठीक है। अब हमने देखा था कि Inflation मेनली दो रीजन से बढ़ता है, या तो कॉस्ट पुश हो, कॉस्ट पुश जब होगी जब लोगों के पास पैसा हो, ठीक है। अब लोग भी रोजगार नहीं है, डिमांड भी नहीं बढ़ सकती उस चीज की, क्यों? क्योंकि लोगों के पास पैसा नहीं है, पैसा नहीं है तो डिमांड बढ़ेगी नहीं। डिमांड बढ़ने के लिए सबसे प्राइमरी फैक्टर पैसा है कि रुपया होना चाहिए, ठीक है। अब unemployment बढ़ रहा है, Inflation बढ़ रहा है, लेकिन economic growth नीचे जा रही है, तो ये एक ऐसा फिनोमिना हो गया जो बहुत एडवर्सली इंपैक्ट करता है किसी इकोनॉमी को। जनरली क्या होता है किसी भी इकोनॉमी में, किसी कंट्री की इकोनॉमी जो होती है उसमें, कि अगर economic growth हो रही है तो ही Inflation होता है और उससे एम्प्लॉयमेंट बढ़ता है। ये एक जनरल फिनोमिना है। आई रिपीट, economic growth से Inflation होगा, या ये बोलो कि Inflation होगा तो उसको हम economic growth मानते हैं। अगर ये दोनों चीजें ग्रो करेंगी, Inflation और इकोनॉमी, तो एम्प्लॉयमेंट जनरली बढ़ता है। लेकिन यहाँ पे एक फिनोमिना ये हो गया कि economic growth तो हो नहीं रही, लेकिन Inflation बढ़ रहा है और unemployment बढ़ रहा है, ठीक है। तो इस एडवर्स सिचुएशन को बोल देते हैं stagflation. तो ये एक बहुत ही एडवर्स सिचुएशन होती है किसी कंट्री के लिए कि उसकी इकोनॉमी तो खड्डे में गिरती जा रही है और वहां पे लोगों को रोजगार मिल नहीं रहा और फिर भी महंगाई बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो इसको बोल देंगे Stagflation. Then next time हम पढ़ेंगे स्क्यूफ्लेशन। स्क्यूफ्लेशन क्या होता है? जनरली हम लोग देखते हैं कई बार कोई एक अचानक से किसी कमोडिटी का प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। जैसे कभी अभी फिलहाल टोमेटो का बढ़ा हुआ है, कभी पोटैटो का बढ़ जाता है, कभी ओनियन का प्राइस बढ़ जाता है बहुत ज्यादा। तो episodic price rise in one or small group of commodities while inflation in the remaining goods and services remain the usual. बाकी चीजों में Inflation जो है वो ठीक ठाक है, मतलब जो बढ़ोतरी होनी चाहिए वो ठीक ठाक वही दो चार परसेंट की है, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो हंड्रेड हंड्रेड परसेंट इंक्रीज कर गई, ठीक है। तो उस एपिसोडिक इंक्रीज को हम बोल देते हैं कि किसी कुछ ही चीजों में हुआ है तो उसको हम बोल देंगे स्क्यूफ्लेशन, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे मैंने आपको बता दिया कि अभी फिलहाल टोमेटो का प्राइस एकदम से सडनली बढ़ गया है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे क्रीपिंग Inflation. क्रीपिंग Inflation का मतलब क्या होता है कि जब महंगाई जो है वो धीरे धीरे बढ़े, रेंगते हुए चले, एक तरह से आप ये बोल सकते हो, बहुत धीरे बढ़ रही है, एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट की महंगाई है, धीरे धीरे चल रही है, तो उसको बोलते हैं क्रीपिंग Inflation. जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है क्राउलिंग करना, कि कोई बच्चा रेंगते हुए चलता है, क्राउल करता है, तो धीरे धीरे चल रहा है, तो उसको बोल देंगे हम क्रीपिंग Inflation, ठीक है। Inflation, अ, जो होगी वो तीन परसेंट के अराउंड अबाउट रहेगी या उससे लेस रहेगी। देन उसके बाद नेक्स्ट जो Inflation होगी वो होगी वॉकिंग Inflation और trotting inflation. Walking and trotting inflation जो होती है इसको हम बोल देते हैं कि मॉडरेट Inflation है, कि जनरली Inflation जो है किसी इकोनॉमी में इतना ही रहना चाहिए, ठीक है, जो तीन परसेंट से थोड़ा सा ज्यादा होगा और लगभग दस परसेंट तक चलेगा। जैसे इंडिया में जो टारगेट है Inflation का गवर्नमेंट का, वो टारगेट है four percent plus minus two percent, मतलब चार परसेंट से छह परसेंट तक का अगर Inflation चल रहा है इंडियन इकोनॉमी में, तो गवर्नमेंट ये मानती है कि वो इतनी महंगाई होनी चाहिए ये एक तरह से economic growth को शो करता है, ठीक है। तो वॉकिंग या ट्रोटिंग Inflation जो हो जाएगा वो लगभग हो जाएगा तीन परसेंट से दस परसेंट तक का, और ये एवरेज इसको माना जाता है चार पाँच छः परसेंट रहे तो इसका मतलब Inflation सही चल रहा है, ज़्यादा ना ज़्यादा महंगाई है, ठीक है। और अगर इससे कम चलता है तो बल्कि ये माना जाता है कि economic growth रुक गई है कंट्री की, कंट्री की ग्रोथ कम हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट कंसेप्ट है हमारे पास गैलोपिंग और हाइपर Inflation. वैसे इन दोनों टर्म्स को जो यूज किया जाता है वो सेम, एक तरह से सेम कंसेप्ट में यूज किया जाता है कि महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई है, लेकिन इन दोनों में भी बेसिक सा फर्क होता है, वो अभी हम देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे गैलोपिंग Inflation का मतलब होता है जब आपकी Inflation रेट जो है वो दस परसेंट से ज्यादा बढ़ गई है, दस परसेंट से ज्यादा है लेकिन पचास परसेंट से कम है, ठीक है। जनरल टर्म में ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ये टर्म सब economics की बनाई हुई है, तो ये मानते हैं कि पचास परसेंट और दस परसेंट के बीच में है तो उस केस में हम मानेंगे गैलोपिंग Inflation है। और हाइपर Inflation मानते हैं जब Inflation आपकी पचास परसेंट से ज्यादा बढ़ जाती है, कि किसी सपोज किसी प्रोडक्ट का प्राइस जो था वो दस रुपये था और एकदम से पंद्रह रुपये हो गया, तो Inflation पचास परसेंट या उससे ज़्यादा बढ़ जाए, सोलह रुपये हो गई, सत्रह रुपये की, अठारह रुपये हो गई, दस रुपये की चीज़, तो उस केस में हम मानते हैं कि हाइपर Inflation है। लेकिन हाइपर Inflation का अगर हम एक एग्जाम्पल और देखें कि अभी रिसेंटली थोड़े टाइम पहले जिम्बाब्वे में हाइपर Inflation आ गया था, और जिम्बाब्वे जो है वो एक अफ्रीकन कंट्री है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की कंट्री है जिम्बाब्वे, और एक ऐसा ही हाइपर Inflation आया था वेनेजुएला में। वेनेजुएला जो है वो साउथ अमेरिकन कंट्री है वेनेजुएला, तो वेनेजुएला में भी हाइपर Inflation आया था और जिम्बाब्वे में भी हाइपर Inflation आया था। लेकिन वहां पे जो हाइपर Inflation आया था वो इतना ज्यादा था कि अगर हम वहां की करेंसी को इंडिया की करेंसी के फॉर्म में मान लें कि वहां पे भी रुपया ही चलता है, लेकिन एक्चुअल में नहीं चलता, लेकिन एक, एक बार मान लेते हैं कि वहां पे भी अगर रुपये ही चलता है तो एक ब्रेड का पैकेट खरीदने के लिए भी आपको वन लाख रुपए लेके जाने पड़ते थे, एक एक लाख रुपए में एक ब्रेड का पैकेट आता था। महंगाई इतनी ज्यादा हो गई थी, तो उसको हम बोलते हैं हाइपर Inflation, ठीक है। ये वेनेजुएला में हुआ था और जिम्बाब्वे में हुआ था। वेनेजुएला को आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक चीज के लिए और याद रख सकते हैं कि वेनेजुएला में लार्जेस्ट ऑयल रिजर्व है वर्ल्ड के, वर्ल्ड में सबसे ज्यादा ऑयल के जो रिजर्व हैं, जो भंडार हैं जमीन के नीचे, वो वेनेजुएला में है। और वेनेजुएला जो है वो कौन सी कंट्री है? साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की कंट्री है। वेनेजुएला ने अभी अपनी डिजिटल करेंसी भी लॉन्च की थी, उसके लिए भी आपको ध्यान रखना है। पेट्रो नाम की करेंसी थी, पेट्रो, ठीक है, ये उनकी डिजिटल करेंसी है। तो इसके फॉर्म में भी आप जान सकते हो कि पहली कंट्री थी जिसने डिजिटल करेंसी लॉन्च की थी पेट्रो नाम से वेनेजुएला ने, क्योंकि उनको अपनी करेंसी को बदलना था, एक्सचेंज करना था, कि उनकी करेंसी की जो परचेजिंग पावर है वो बहुत कम हो गई थी। जब एक लाख रुपए का अगर एक ब्रेड का पैकेट मिल रहा है, दैट मीन जो ब्रेड का पैकेट आज पांच का मिल रहा है वो एक लाख में मिलने लग गया, तो हमारी जो करेंसी है उसकी परचेजिंग पावर ड्रास्टिकली नीचे गिर जाएगी। तो वहां की करेंसी की भी जो परचेजिंग पावर है वो ड्रास्टिकली फॉल हो गई थी, इसलिए उन लोगों ने अपनी करेंसी को चेंज किया, तो उन्होंने अपनी नई डिजिटल करेंसी लॉन्च कर दी पेट्रो नाम से।
ठीक है, तो ये हमने कुछ और कंसेप्ट पढ़े Inflation के, जहां पे हमने देखा क्रीपिंग Inflation, वॉकिंग Inflation या हाइपर Inflation क्या होती है। ठीक है, अब नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। अब ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या है? अब इंडियन गवर्नमेंट जो है वो Inflation को कंट्रोल करने के लिए सर्टेन स्टेप उठाती है कि महंगाई बहुत ज़्यादा नहीं बढ़नी चाहिए, तो उसके लिए इंडियन गवर्नमेंट ने एक कमेटी बना रखी है जिसको बोलते हैं मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। इस कमेटी का काम होता है कि जो हमारी Inflation है उसको फोर प्लस माइनस टू के टारगेट के अंदर रखे। फोर से माइनस टू मतलब टू, फोर से प्लस टू मतलब छः, मतलब हमारी जो Inflation है वो दो परसेंट से छः परसेंट के बीच में कहीं ना कहीं रहनी चाहिए। ये काम है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का। अब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है क्या? ये एक कमेटी है जिसके अंदर छह मेंबर होते हैं। छह मेंबर कौन कौन होते हैं? एक मेंबर होता है आरबीआई का गवर्नर, दूसरा मेंबर भी आरबीआई से होता है और तीसरा मेंबर भी आरबीआई से होता है। तीन मेंबर हो गए आरबीआई से, आरबीआई मतलब reserve bank of india. तीन मेंबर होते हैं गवर्नमेंट से, मेंबर नंबर फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ, ये तीन मेंबर होते हैं गवर्नमेंट से। और तीन मेंबर गवर्नमेंट के जाएंगे, गवर्नमेंट किसी न किसी को अपॉइंट करेगा अपने बिहाफ पे कि आप जाइए और इस कमेटी के अंदर हमें रिप्रेजेंट कीजिए, और तीन मेंबर बैठेंगे आरबीआई के। ये लोग कुछ पॉलिसीज बनाते हैं, वो पॉलिसीज हम कभी किसी और लेक्चर में डिस्कस करेंगे। उन पॉलिसीज की हेल्प से ये Inflation को कंट्रोल करते हैं कि Inflation को कैसे कंट्रोल किया जाए अगर Inflation बहुत ज्यादा हो जाएगी तो। और Inflation बिल्कुल ना हो कि Inflation दो परसेंट से भी नीचे चले जाए तो वो भी economic growth के लिए खतरा है। तो Inflation को कहीं ना कहीं दो परसेंट से छह परसेंट के बीच में ये लोग रखने के लिए कुछ ऐसी पॉलिसी डिजाइन करते हैं जिससे वो Inflation दो परसेंट से छह परसेंट के बीच में रहे। अब जब ये कमेटी बैठती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, इस पे डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे भी गए हैं, तो ये कमेटी कब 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 बैठती है? तो ये बाई मंथली बैठती है, मतलब दो मंथ में एक बार ये कमेटी बैठती है और दो मंथ में एक बार बैठ के ये कुछ पॉलिसी डिसीजंस लेते हैं जिनके बेस पे Inflation के जो टारगेट है उसको फुलफिल किया जा सके। अब इस कमेटी के अंदर छह मेंबर है, तो कोई ऐसा डिसीजन हो सकता है जिसपे अगर वोटिंग कराई जाए तो तीन मेंबर आरबीआई के एक साइड में हो जाए और तीन मेंबर गवर्नमेंट के एक साइड में हो जाए, या फिर ऐसा हो सकता है कि तीन, कोई भी तीन मेंबर एक साइड हो और कोई भी तीन मेंबर एक साइड हो, तो ऐसे तो डिसीजन हो ही नहीं पाएगा कि तीन तीन मेंबर एक साइड हो गए तो कोई डिसीजन पे पहुंच ही नहीं पाएंगे। तो उस केस में एक प्रोविजन किया गया है कि जो आरबीआई का गवर्नर है उसको कास्टिंग वोट दिया गया है। ये कास्टिंग वोट हमारे लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं उसके पास भी होता है। ठीक है, कास्टिंग वोट का मतलब ये होता है कि जब तीन तीन मेंबर हैं दोनों साइड, तो उस केस में जो आरबीआई का गवर्नर है उस वो एक एक्स्ट्रा वोट डाल सकता है, मतलब सातवें नंबर की वोट डाल सकता है, उसको हम बोलते हैं कास्टिंग वोट। वो जिधर भी गिरेगी, जिस भी फेवर में गिरेगी, उस चीज को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। तो आरबीआई का जो गवर्नर है उसके पास कास्टिंग वोट होता है, किस केस में? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है उसके डिसीजन लेने, जब उसके डिसीजन लेने होते हैं उस केस में।
अब ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी किस चीज को कंट्रोल में रखती है? Inflation को। और इंडिया में Inflation मैंने बताया था किस चीज से मेजर किया जाता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से हम Inflation को मेजर करते हैं। देन मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है वो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। अब एक नया कंसेप्ट आ गया कि स्टैट्यूटरी बॉडी क्या होती है। स्टैट्यूटरी बॉडी वो होती है जिस बॉडी को किसी लॉ से बैक किया गया, कोई एक्ट बनाया गया हो इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा और उस पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए उस लॉ से उसको बैक किया गया हो, मतलब उस लॉ से वो अपनी पावर ड्रॉ करती हो। बैक का मतलब है कि उस लॉ से वो अपनी पावर ड्रॉ करती है। अब हमारे यहाँ पे इंडिया में क्या है कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, कुछ ऐसे डिसीजन होते हैं जिन, जिन, जिन डिसीजन के लिए उन लोगों को लॉ पास कराने की रिक्वायरमेंट नहीं होती और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के साथ बैठ के जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो कुछ सर्टेन प्रोसीजर पास आउट कर देते हैं या कुछ ऐसा डिसीजन दे देते हैं जिसको गवर्नमेंट डायरेक्ट लागू कर देती है, उसके लिए लॉ पास करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जिनके लिए गवर्नमेंट को लॉ पास करवाना ही करवाना पड़ेगा पार्लियामेंट में। तो जिन भी बॉडीज के लिए कोई पीछे लॉ पास कराया गया है या स्टैट्यूटरी बैकअप है, स्टैट्यूटरी मतलब लॉ से रिलेटेड बैकअप है, तो उनको हम बोल देते हैं वो स्टैट्यूटरी बॉडीज है। तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी भी जो है वो एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। कौन से लॉ से बैकिंग है? Reserve bank of India act 1934 से ये अपनी पावर ड्रॉ करती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। अब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनी कब थी? 2014 में बनी थी। उर्जित पटेल कमेटी बनाई गई थी 2014 में। उर्जित पटेल हमारे एक्स गवर्नर भी रहे हैं आरबीआई के, अभी पीछे कुछ टाइम जब डिमोनेटाइजेशन हुआ तब ये आरबीआई के गवर्नर थे 2018 में। तो उर्जित पटेल कमेटी ने ये रिकमेंडेशन दी थी कि Inflation को कंट्रोल करने के लिए ऐसी कोई कमेटी होनी चाहिए, ठीक है, और वो कमेटी बनाई गई, उसका नाम रखा गया मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, जो बाई मंथली दो मंथ में एक बार मिलती है, कुछ पॉलिसी डिसीजन लेती है जिससे Inflation को कंट्रोल किया जाता है। अब चेयरमैन कौन होगा इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का? आरबीआई का गवर्नर होगा। ये कैसा होगा? एक्स ऑफिशियो मेंबर होगा, मतलब कि जो भी आरबीआई का गवर्नर होगा वो बाय डिफॉल्ट इस कमेटी का चेयरमैन होगा। एक्स ऑफिशियो का मतलब ये होता है कि जो भी आरबीआई का गवर्नर होगा वो बाय डिफॉल्ट इस कमेटी का चेयरमैन रहेगा। उस पोस्ट पे जो भी होगा आरबीआई गवर्नर पोस्ट पे, वही इस कमेटी का चेयरमैन रहेगा। देन मेंबर, छह मेंबर होते हैं वो हमने देख लिया। तीन मेंबर जो होते हैं वो आरबीआई से होते हैं और तीन मेंबर जो होंगे वो गवर्नमेंट से होंगे, ठीक है। तो इस पूरे के पूरे लेक्चर में हमने क्या डिस्कस किया कि Inflation क्या है, महँगाई क्या है, Inflation होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, क्या-क्या Inflation की टाइप है, ठीक है, क्या-क्या डिफरेंट फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से Inflation होता है, ये सारा का सारा हमने कवर किया और गवर्नमेंट क्या स्टेप उठा, उठाती है उस Inflation को कंट्रोल में रखने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे किसी एक नए कंसेप्ट के साथ। Till then bye, take care.